अगर कोई ये प्रश्न उठाता है ना कि यहाँ श्री राम थे कि नहीं, जब आप वहां जाओगे तो आपको ये प्रश्न रहेगा ही नहीं कि क्योंकि वहां है, वहां वास है ही श्री राम का। आज का जो अयोध्या है, जो हम सिटी जिसको हम कहते हैं, वो तो केवल 80 स्क्वायर किलोमीटर, तो उससे तो बहुत ही ज्यादा विशाल ये नगरी हुआ करती थी।
मेरा उपरोक्त बयान कि जहां बाबरी मस्जिद स्थित थी वहां पर पहले मंदिर नहीं था, यह मेरी स्वयं की राय है।
इट्स माय ओपिनियन कि वहां कुछ नहीं था,
यह कहना सही है कि बाबरी मस्जिद के बारे में किसी प्रकार की खोज किए बगैर मैं शपथ पर अपने ज्ञान के आधार पर नहीं बल्कि राय के आधार पर बयान दे रही हूं। ये हमारे इतिहासकारों को क्या रोग हो गया है। पहले तो एक वक्तव्य देते हैं यहाँ पर ऐसा कुछ हुआ नहीं था, और फिर जब प्रश्नोत्तर होते हैं तो कहते हैं कि मैंने इस विषय में कुछ पढ़ा ही नहीं है, मेरा अध्ययन ही नहीं है, मैं प्राचीन इतिहास की विशेषज्ञ हूं।
हुआ ही नहीं। मस्जिद जाता कौन था? मुसलमान पक्ष जो था उनके पास ऐसा कोई प्रूफ ही नहीं था, ऐसा कोई प्रमाण ही नहीं था बाबरी को अपना कहने में।
इतिहासवेत्री सुवीरा जायसवाल भारतीय न्यायालय में जो इतिहास के विशेषज्ञ के रूप में प्रस्तुत हुई, वो कह रही हैं मैंने बाबरी मस्जिद के बारे में कुछ नहीं पढ़ा, चित्र देखा था तब मैंने शपथ ली थी जब यह मंदिर बनेगा मैं अयोध्या तभी जाऊंगा। आज तक मैं अयोध्या नहीं गया हूं और अयोध्या अयोध्या जाने का योग अब बन गया है।
ओह <laughs> अब अब अवसर आ चुका है। <laughs>
अयोध्या शीघ्र जाना होगा इस वर्ष में। जब पहली बार मुझे एयरपोर्ट का नाम बताया गया मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, मुझे तो नहीं, एयरपोर्ट का नाम महापुरुषों के नाम पर हो, पर जो
हिंदू नवचेतना का संचार जो भारत भर में हो रहा है, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, क्योंकि नहीं तो, तो वो ये प्रयत्न कर रहे थे ना, नहीं नहीं राम तो केवल नॉर्थ के हैं।
ठीक है,
एक महीना केरला में रामायण का पाठ होता है, एक पूरा महीना, तो क्या दक्षिण भारत से है।
रामायण के कितने टीकाकार दक्षिण भारत से हुए? मुझे लगता है सभी भारतीय लोगों का, विशेषतः सनातनियों का प्रेम तो है ही अयोध्या।
एब्सोल्युटली।
नमो मित्रों, स्वागत है आपका हमारे YouTube प्रसारणी पर प्रथम कोश सत्र में, पॉडकास्ट में। आज हमारे साथ जुड़ रही हैं प्रख्यात विदुषी एवं लेखिका सुश्री ami ganatra. स्वागत है।
जय सिया राम।
जय श्री राम, जय श्री राम। आज का सत्र हम आज अयोध्या पर बात कर रहे हैं, जो जहां आप होकर आई हैं, तो हम चर्चा करेंगे अयोध्या भारतीय साहित्य में इसका इतिहास, मध्यकाल में इसका इतिहास, आधुनिक काल में अयोध्या कहाँ है, और जो निर्माणाधीन राम मंदिर है इसको लेकर देश में जो हर्ष हर्षोल्लास है, जो इसको विक्रम संपत ने जिसे कहा है, यही वह आज क्षण है जिसका हम सबको गौरव होना चाहिए, तो उसके विषय में हम बात करेंगे। स्वागत है ami ganatra जी। आपको परि आपके परिचय के लोगों को आवश्यकता नहीं है, पर आप संक्षेप में यदि अपने पुस्तकों के बारे में और अपनी अयोध्या यात्रा के बारे में बताएं तो बहुत कृपा होगी।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका।
तो श्री राम जी की कृपा से अभी पिछले दो महीनों में मेरा दो बार अयोध्या जाना हुआ है। अभी तो पिछले हफ्ते ही मैं अयोध्या थी और आप देख सकते हैं अयोध्या में फ़िलहाल इतना सारा कार्य चल रहा है कि अयोध्या सज रही है। मैं दो महीने पहले गई थी उसके और आज जो पिछले हफ्ते गई थी उसमें भी फ़र्क है। जो दुकानें हैं वो उस पर सुंदर चित्र आ गए हैं, रंगीन हो गया है सारा, स्वच्छ हो गई है नगरी, फूलों के तोरण लगाए जा रहे हैं, घरों को सजाया जा रहा है, जो चौराहा है उसे सजाया जा रहा है और लोगों में एक अलग प्रकार की, जो हम एनर्जी कहते हैं ना, एक अलग प्रकार की चेतना वहाँ दिखाई पड़ती है। जो होटल्स हैं वो कह रहे हैं कि हमारे पास तो बुकिंग ही नहीं है, कोई ना कोई आए जा रहा है, तो महानुभाव बहुत सारे आ रहे हैं और कार्य तो चल ही रहा है। और अयोध्या के बंदर तो है ही, वो तो हर जगह होते हैं, जैसे वो भी बस जी।
जी, तो आपको प्रसाद मिला बंदर का? <laughs> उसके बारे में बताएं।
<laughs> हाँ जी, प्रसाद मिला। जब मैं राम मंदिर से फिर बाहर निकलकर, जो रामलला जहाँ पर है उसके फिर आगे जाकर हनुमानगढ़ी मंदिर है, तो हनुमानगढ़ी से फिर और आगे जाकर एक प्राचीन मंदिर है, तो ऐसे ऊपर चढ़कर थोड़ा जाना होता है, पास ही है, हनुमानगढ़ी के सामने की ओर ही है।
जी जी,
तो वहाँ मैं ऊपर चढ़कर गई और पता नहीं क्या हुआ, तो वहाँ हर जगह बंदर है, तो वहाँ पर भी वानर महाराज थे। और मैंने स्वेटर पहना हुआ था क्योंकि अच्छी खासी ठंड थी, शॉल लिया हुआ था और कहीं साइड से शायद मेरा पर्स दिख रहा था। तो मैं जैसे अंदर जा रही थी तो पहले तो उन्होंने मुझे ऐसे देखा, पर तभी तो कुछ नहीं किया। पर जैसे ही मैंने वो मंदिर के अंदर का जो द्वार था वहाँ अंदर पाँव रखा तो पीछे से ऐसे मुझे कोई लिपट गया, ऐसा मुझे अनुभव हुआ। और मैं पीछे देखूं और मुझे कुछ समझ आए उसके पहले तो अच्छा खासा <laughs> उन्होंने हाँ आ, वो कर दिया था।
दंतक्षद। जी <laughs>
तो और उसके बाद भी उनको पता था कि उन्होंने बहुत कुछ मस्ती करी है, तो जैसे मैंने देखा तो वापस मेरे सामने वो देखे और अपने सारे दांत दिखाए और फिर वहां से चले गए।
जी,
तो हाँ, ये हनुमान जी का, वानर जी का प्रसाद लेकर आ रही हूँ वहां से।
अयोध्या के अयोध्या के कुछ साधु एक बहुत रोचक दोहा कहते हैं।
<laughs>
कहते हैं, त्रेता में बानर भय, द्वापर में गोपाल, कलयुग में साधु भय, छाप तिलक अरुमाल। जो त्रेता में वानर थे वे द्वापर में गोपाल बने और वे कलयुग में साधु बने। मुझे लगता है कुछ त्रेता के वानर आज भी हैं <laughs> जो साधु नहीं बन पाए और जो प्रसाद देते रहते हैं।
वाह। <laughs> वहाँ आज भी है जी।
ठीक है, तो अयोध्या, अयोध्या एक भारतीय जनमानस में विशिष्ट अयोध्या का स्थान है। आपको ज्ञात होगा ही, अथर्ववेद में अयोध्या का वर्णन है। अष्टाचक्रा नवद्वारा देवानां पूर अयोध्या तस्याम हिरण्य कोश स्वर्गो ज्योतिषावृतः।
और आप योग साधिका भी हैं, तो जो आठ चक्र हैं शरीर के, मूलाधार, स्वाधिष्ठान, मणिपुर, अनाहत, विशुद्ध, आज्ञा, कूर्म और सहस्रार, तो इन चक्रों से युक्त मानव शरीर को ही अयोध्या कहा गया है। और इसमें कहा गया है इसमें ब्रह्म ने प्रवेश किया है।
वाह।
यह अथर्ववेद में अयोध्या का एक बहुत सुंदर रूपक प्राप्त होता है। तो क्या अयोध्या में आपको कुछ ऐसा अनुभव हुआ, वहां इतने योगियों ने साधना की है, रमनते योगिनो अस्मिन् इति राम, श्री राम की नगरी है। तो अयोध्या में कुछ ऐसी अनुभूति आपको हुई जो वहां की दिव्यता को प्रमाणित करती है, तो उसे बताएं।
अगर अभी आप देखो ना तो वो कहते हैं ना सिटी बसलिंग विद एक्टिविटी, अभी तो ऐसा चल रहा है वहाँ पर, कंस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा चल रहा है।
जी। जी। जी।
तो और जो वहाँ का जो मुख्य एरिया है जहाँ पर आप चलकर आपको अंदर जाना पड़ता है अराउंड एक डेढ़ किलोमीटर, वहाँ तो इतना सारा कार्य चल रहा है, इतने सारे लोग भी होते हैं कि वो अनुभूति जब आप रामलला के सामने आज भी जो चबूतरे में है वो अनुभूति का तो वर्णन ही नहीं कर सकते। वो तो अभी भी होती ही होती है कि आपको अगर कोई ये प्रश्न उठाता है ना कि यहाँ श्री राम थे कि नहीं, जब आप वहाँ जाओगे तो आपको ये प्रश्न रहेगा ही नहीं कि क्योंकि वहाँ है, वहाँ वास है ही श्री राम का, वो अनुभूति तो आपको होती ही होती है। पर मंदिर से दूर एक तीर्थ कहा जाता है जहाँ पे श्री राम ने अपने अपना देह त्याग किया। वहाँ पर अब सरयू का जो घाट है वो इतना सुंदर बन चुका है, वहाँ जाकर आप चलो और बैठो, आप ध्यान मग्न हो जाओगे।
जी। जी।
वो बहुत ही सुंदर जगह है जो थोड़ा सा दूर है, मुख्य मंदिर का जो क्षेत्र है वहाँ से थोड़ा दूर जाके सरयू तीर पर है।
जी।
और अब तो वहाँ ऐसे बहुत ही सुंदर घाट बना दिया गया है जहाँ आप चल सकते हो, मेरे ख्याल से एक डेढ़ किलोमीटर आप आराम से चल सकते हो, वहाँ ज़्यादा लोग भी नहीं होते और साफ साफ सुथरा है। और वहाँ पे जो गुमनामी बाबा, उनकी समाधि है ऐसा भी कहा जाता है। तो वहाँ पर वो बोर्ड लिखा हुआ है कि यहाँ गुमनामी बाबा की।
जनश्रुति है, सुभाष चंद्र बोस थे गुमनामी बाबा।
हाँ हाँ
दो लेखक हैं, उनकी पुस्तक भी है जो कहते हैं, अनुज धर और चंद्रचूड़ जी घोष, चंद्रचूड़ घोष।
जी, अनुज धर जी, चंद्रचूड़ जी, जी।
सरयू के बारे में आपने बताया, सरयू के जल का तो महत्व है ही। पाणिनि ने अपनी अष्टाध्यायी में सारव शब्द का निपात किया है। सारव शब्द का, सरयू नदी के जल को सारव कहते हैं। और आपने अयोध्या के मार्गों की बात की, तो अयोध्या जनमानस में इतने समय से है। पतंजलि ने, जैसे हम अंग्रेजी में कहते हैं ना, all roads lead to Rome, Patanjali ने अपने महाभाष्य में कहा है अयम पंथा साकेतम उपतिष्ठते, यह मार्ग साकेत जाता है, यह उनका उदाहरण है।
हम्म
साकेत भी नाम है अयोध्या का, जैसा मैथिली शरण गुप्त का प्रसिद्ध काव्य है साकेत, उसकी अमृतमय पंक्तियां हैं, देख लो साकेत नगरी है यही, स्वर्ग से मिलने गगन में जा रही।
वाह।
तो साकेत नाम कब आया आपको लगता है?
साकेत, साकेत को नाम कहीं कहीं तो बौद्ध साहित्य में प्राप्त होता है। साकेत नाम जैसा मैंने कहा पतंजलि के महाभाष्य में भी है।
हम्म।
यह भी प्राचीन नाम है। कब आया इसका ज्ञान तो मुझे है नहीं, परंतु जहाँ तक मेरा ध्यान है वैदिक वांग्मय में तो नाम नहीं है, वहाँ तो अयोध्या नाम ही है।
हाँ, नहीं है, इवन इतिहास में नहीं है, महाभारत रामायण में भी साकेत का उल्लेख नहीं है।
साकेत नाम का उल्लेख मेरे संज्ञान में नहीं है, यद्यपि महाभाष्य में और बौद्ध साहित्य में वर्णन वर्णन है साकेत नाम का।
<clears throat> नहीं, बौद्ध साहित्य में है। हाँ हाँ।
अन्य नाम भी हैं, जैसे कोशला नाम है, कौशल नंदिनी नाम है, यह नाम भी मिलता है।
हम्म।
कोशों में धर्मपुरी नाम भी मिलता है अयोध्या का। जैसे धर्मक्षेत्र कुरुक्षेत्र है, वैसे त्रिकांड शेष कोश में धर्मपुरी नाम भी दिया गया है।
धर्म क्षेत्र, हाँ,
और हिंदी में तो अवध नाम है ही, अवधपुरी।
अवध है।
नौमी भौम बार मधुबासा, अवधपुरी यह चरित्र प्रकाशा। और रामपुर भी कहते हैं, रामपुरी छुरी वाला रामपुर नहीं <laughs> रामपुर जो रघुबरपुर जैसे अंतकाल रघुबरपुर जाई, जहाँ जन्म हरि भक्त कहाई।
हाँ। <laughs> हाँ, रघुवर
तो अयोध्या के तो अनेक नाम हैं ही। और आपको ज्ञात होगा ये मोक्षदापुरियों में से प्रथम गणना है। अयोध्या मथुरा माया काशी कांची ह्यवंतिका पुरी द्वारावती चैव सप्तैता मोक्षदायका।
जी, मोक्षदा, या
तो ये सात मोक्षदायिनी पुरियों में प्रथम पुरी अयोध्या है। इसीलिए मुझे लगता है सभी भारतीय लोगों का, विशेषतः सनातनियों का प्रेम तो है ही अयोध्या से।
एब्सोल्युटली।
जी, तो आगे चलते हैं। अयोध्या के विषय में जो जानकारी मिलती है उसमें बहुत कुछ संस्कृत वांग्मय में है, और रामायण जो जिस पर आपने रामायण अनरावल्ड यहाँ पुस्तक पढ़ी है, इसका लेखन किया है। तो अयोध्या और अयोध्यकों का जो वर्णन आता है, अयोध्यक, अयोध्या के लोग, अयोध्यक जन मुक्तिद राम।
हम्म।
तो अयोध्या और अयोध्यकों का जो वर्णन वाल्मीकि रामायण में है उस पर कुछ आप प्रकाश डालिए।
हाँ जी। तो जब वाल्मीकि रामायण शुरू होता है तो बालकांड से शुरुआत होती है, जिसमें सबसे पहले तो नारद मुनि और वाल्मीकि जी का संवाद होता है। फिर उसके पश्चात वाल्मीकि जी रामायण का कंपोज करना शुरू करते हैं और फिर अपने जो शिष्य हैं लवकुश, उनको वो पढ़ाते हैं। और फिर ऐसी बात आती है कि अयोध्या में <clears throat> श्री राम का अश्वमेध यज्ञ चल रहा है और वहाँ पर सारे ऋषि गए हैं, साथ साथ वाल्मीकि जी अपने शिष्यों के साथ गए। और जो रामायण का पाठ लवकुश ने किया है वो अयोध्या के रस्तों पर उसका गान कर रहे हैं। और एक बार श्री राम देखते हैं उन्हें और उन्हें कहते हैं कि आप मेरे महल आइए और वहाँ पर आप गान कीजिए।
तो फिर जो छठवां सर्ग है, षष्ठ, षष्ठम सर्ग है, वहाँ से वो गाना शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ही वो अयोध्या के विषय में बताते हैं।
जी। जी।
तो जो अयोध्या के विषय में बताते हैं कि कौशल नाम का जनपद है और बहुत सुंदर मुदितः स्मितः जनपद है यहाँ का, और यहाँ की नगरी है अयोध्या नाम नगरी अस्मिन लोके विश्रुतः, कि लोगों, लोगों में अत्यंत प्रसिद्ध ये नगरी है अयोध्या की।
जी। जी। मनुना मानवेंद्रेण या पुरी
मनुना मानवेंद्रेण या पुरी निर्मिता स्वयं।
निर्मिता स्वयं। जी।
मनु जी ने इस नगरी का स्वयं निर्माण किया है।
जी।
मनु जी ने निर्माण किया है और मनु जी के जो पुत्र हैं इक्ष्वाकु, वो यहाँ के राजा रहे हैं और तब से इक्ष्वाकु जो नरेश हैं, जो इक्ष्वाकु वंश के नरेश हैं, जिनको सूर्यवंशी कहा जाता है, वो उनका यहाँ पर राज रहा है।
जी। जी। जी।
अब वाल्मीकि रामायण में तो उनकी पूरी वंशावली आती है कि इक्ष्वाकु से लेके श्री राम और लवकुश तक वो पूरी वंशावली दी गई है कि कौन से कौन से राजा यहाँ राज कर चुके हैं।
जी।
और आ, ये तो शुरुआत है, उसके बाद वो अयोध्या का वर्णन करते हैं कि ये पूरी कैसी थी, तो इसको महापुरी कहा जाता है। आज हम जो मेगापोलिस जो कहते हैं ना, उस प्रकार ये महापुरी है। और इसका जो क्षेत्रफल है वो कहा गया है आयाता दश द्वे, तो बेसिकली द्वादश, बारह योजन का इनका इसका इसकी लंबाई है और तीन योजन विस्तीर्ण ये है।
द्वादश योजनम। हम्म।
तो योजन अगर आज के परिप्रेक्ष्य में हम समझें तो अराउंड आठ माइल्स या बारह तेरह किलोमीटर ऐसा कुछ है।
आठ अथवा नौ किलोमीटर ऐसा आपटे के कोश के अनुसार। जी। जी।
तो अगर वो हम देखें तो माइल्स में अराउंड तेरह सौ नहीं तेईस सौ तेईस सौ वर्ग मील या स्क्वायर स्क्वायर माइल्स इतना होता है, या छः हजार स्क्वायर किलोमीटर्स ये इसका क्षेत्रफल है।
मील। जी। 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 जी।
अच्छा, छः हजार स्क्वायर किलोमीटर्स का अर्थ अगर आप आज देखो कि इतनी बड़ी कौन सी नगरी है तो कोई भी नहीं आता।
हम्म।
अगर हम ग्रेटर दिल्ली देखें ना, एनसीआर रीजन, वो भी अराउंड पंद्रह सौ स्क्वायर किलोमीटर्स है।
जी। जी। जी।
तो आप समझ सकते हो अयोध्या अत्यंत विस्तीर्ण मतलब विस्तार वाली नगरी है ये, महापुरी जो कहा गया है।
अत्यंत विस्तृत। जी। जी।
और उसका अगर आप आ, मैं उसे कंपेयर कर रही थी कि मुंबई का क्या होगा, तो अगर आप मुंबई, नासिक, करजत, खपोली और ये जो भिवंडी, वसई, वो सबको आप मिला लो तब जाके वो क्षेत्र बनता है।
हम्म। हम्म। जी।
तो आज का जो अयोध्या है, जो हम सिटी जिसको हम कहते हैं, वो तो केवल अस्सी स्क्वायर किलोमीटर जितना है, तो उससे तो बहुत ही ज़्यादा विशाल ये नगरी हुआ करती थी। तो उसका फिर हमें साइज बताते हैं।
जी।
और फिर ये आ, उसका वर्णन दिया हुआ है कि सुविभक्ता महापथा, की जो उसके हाईवेज है वहाँ पे और एकदम सुविभक्त, well laid out, well laid out मार्ग हैं, बड़े बड़े द्वार हैं, परकोटे हैं, आर्च्ड दरवाजे हैं वहाँ पर, विमान, तो बड़ी बड़ी मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स है, उनको विमान कहा जाता है।
जी। उनको विमान कहा जाता है। जी।
तो मल्टी स्टोरी बिल्डिंग्स है वहाँ पर। अब जो, जो रास्ते हैं वहाँ पर वो कहते हैं कि पानी का सिंचन करते हैं, फूल उस पर डाले जाते हैं।
जी।
बहुत सारे सुविभक्ता अंतर आपणा जो मार्केट्स है, बहुत सारे, बहुत सारे उद्यान है वहाँ पर जिसमें साल और आम के वृक्ष लगे हुए हैं।
जी। जी। जी।
तो इस प्रकार का भी वर्णन अयोध्या का आता है। और एक बात वो कहते हैं कि, आ, कि यहाँ का जो ज़मीन को, जो भूमि है उसको लेवल कर दिया है और भूमि को बहुत ही अच्छे से यूटिलाइज किया है। कहीं पर भी आपको फ्री स्पेस नहीं मिलता। जो, जो घर है वो भी गूह गाढ़, एकदम पास पास सारे जो बड़े बड़े घर हैं वो भी पास पास लगाए हुए हैं।
हम्म।
और वहाँ पे धन धान्य तो बहुत है ही, वो कहते हैं जो वहाँ के कोषागार है वो धन धान्य से परिपूर्ण है। और पानी कैसा है, ईशु कांड रस ओदकः, कि वहाँ का जो पानी है वहाँ पर भी जो हम कहते हैं ना कि शुगर के गन्ने के स्वाद सा, सा मीठा वहाँ का पानी है।
गन्ने का स्वाद आता है। जी जी।
तो ये वो जो नगर है वहाँ का डिस्क्रिप्शन है।
मुझे लगता है हम कहीं ना कहीं अपनी जड़ों से इतने कट गए हैं। हम आजकल जैसे हाईवे को हम हिंदी में कहते हैं राजमार्ग, अब देखिए महापथ, महापथ में कुछ बात ही दूसरी है।
बात यहाँ
हमारी नगर पालिकाएं हैं, हमारे नगर निगम हैं, यदि ये प्राचीन नगरों, प्राचीन वर्णनों से शब्द लें तो एक हमारी संस्कृति का अनुरणन होगा, एक झंकार होगी कि हाँ ये हमारे यहाँ प्राचीन नगरों में ऐसे नामों का प्रयोग होता था। आपण, महापथ, एक वैजयंत द्वार का उल्लेख आता है अयोध्या का।
हाँ,
तो इन शब्दों को मुझे लगता है लेना चाहिए, पर चलिए आगे बढ़ते हैं। तो ये था अयोध्या, श्री अयोध्या।
फैजाबाद से अयोध्या हो गया है, अब आगे और भी होगा। <laughs>
नामों का परिवर्तन तो मैं तो इसके पक्ष में हूँ।
जी, होना चाहिए, क्यों नहीं, हमारी धरोहर है, हमारा इतिहास है।
प्राचीन नामों का तो पुनः चलन होना ही चाहिए, होना ही चाहिए जी। और विशेषतः तीर्थ स्थानों के लिए, तीर्थ स्थानों के लिए यदि हम ऐसे नामों का प्रयोग करें जो मध्यकाल में प्रचलित हुए, यह तो उचित नहीं है। जैसे प्रयागराज, मैं तो बाल्यकाल से प्रयाग ही बोलता था, भले लोग इलाहाबाद बोलते थे, मैं तो प्रयाग ही बोलता था।
जी।
मेरे मन से तो प्रयाग कभी छूटा ही नहीं। और जब प्रयागराज पुनः नाम हुआ, मुझे लोगों ने पूछा आपको हर्ष हुआ क्या? मुझे मुझे हर्ष है, तो बहुत पहले ही हो जाना चाहिए था, बहुत पहले ही हो जाना चाहिए था।
हो जाना चाहिए था। इतना महत्वपूर्ण तीर्थ जो हमारा है उसे आप इलाहाबाद कैसे कह सकते हो, वो प्रयाग ही होना चाहिए।
जी जी, प्रयाग ही,
वैसे प्रयाग का मेंशन होता है, उल्लेख है रामायण में, पर उसको वत्स देश ये कहा जाता है।
जी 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 जी। तो आगे चलते हैं अयोध्या के नागरिकों के विषय में, अयोध्यकों के विषय में।
हाँ,
अयोध्या में बहुत सुंदर वर्णन वाल्मीकि ने किया है। वाल्मीकि आदि कवि हैं, कालिदास की बात अलग है, कालिदास को राष्ट्रकवि बहुत लोग कहते हैं, परंतु वाल्मीकि उनसे बहुत आगे हैं। वाल्मीकि को कालिदास ने भी जो रघुवंश के प्रारंभ में कहा है, जो मणो वज्र समुत्कीर्णे सूत्रस्य वास्ति में गति, वो कहते हैं कि मैं बहुत छोटा हूँ और मैं रघुवंश का वर्णन कैसे करूँगा।
वाह,
तो कहते हैं कहाँ रघुवंश है और कहाँ मैं अल्पमति हूँ। जैसे कोई उद्बाहु वामन, अर्थात कोई वामन, कोई बौना हाथ ऊपर करके ऊंचे पेड़ से फल लेना चाह रहा हो, ऐसा मैं हूँ, पर मैं निकल जाऊंगा। क्यों? क्योंकि पूर्व कवियों ने इसमें द्वार बनाया हुआ है। तो वहाँ वाल्मीकि का उन्होंने इस प्रकार से स्मरण किया है। वाल्मीकि के वर्णन में एक जो बात है जो सीधा हृदय तक जाती है, बहुत हृदयंगम वर्णन है, तो प्राकृतिक वर्णन होता है। तो अयोध्या के जनों का उन्होंने कैसे वर्णन किया है, इस पर थोड़ा प्रकाश आप डालिए।
हाँ हाँ। तो अयोध्या में वो कहते हैं कि एक तो देश विदेश से वहाँ पर लोग आए थे, लोग वहाँ के देश विदेश के निवासी तो आए ही थे, साथ में वहाँ के वणिक जो है, ट्रेडर्स हैं।
जी।
आज भी आप देखिए ट्रेडिंग के लिए आप कहाँ जाओगे, जहाँ पर बड़ी मार्केट है, जो बहुत समृद्ध नगर है, है ना।
जी।
तो वैसा वैसा वैसी नगरी अयोध्या थी, अत्यंत समृद्ध। तो देश विदेश से वहाँ पर लोग आकर बसे थे, बहुत सारे वणिक आकर बसे थे, बहुत सारे जो शिल्पी हैं वो वहाँ पर थे। सूत मागध जो स्टोरी टेलर्स या बार्ड्स जिसे हम कहते हैं, जो जीनियोलॉजिस्ट हैं, जो इसका आपकी वंशावली का, इतिहास का की, की नोंद लेते हैं, वो सारे वहाँ पर थे।
वंशावली गाते हैं। जी।
वधु नाटिका, तो बहुत सारी जो जो हम नाटक कंपनियां कहते हैं ना, वैसे वहाँ पर थे, जिसमें स्त्री पुरुष दोनों ही नाटककार, जो नट नटियां वहाँ पर वहाँ पर थी।
जी। जी। जी।
साथ साथ वो कहते हैं कि अयोध्या के लोग कैसे थे कि बहुत ही धर्मनिष्ठ थे, वो लोग अपने कार्य में रहते थे, पर बहुत समृद्ध थे। ऐसा कोई भी नहीं था जो गंदा हो या नहाया धोया ना हो, है ना, जो दरिद्र हो, नहाया धोया ना हो, ऐसा कोई ना था।
दरिद्र हो। जी।
ऐसा कोई नहीं था जिसके लिए वो कहते हैं न अनुलिप्तांग, कि उनके शरीर पर लेपन ना किया हो, चंदन उपटन आदि ना किया हो, ऐसा कोई नहीं था।
चंदन उपटन आदि का लेप ना किया हो।
न असुगंधाश्च, कि उनसे सुगंध आती हो ना सुगंध आती हो, ऐसा कोई नहीं था।
जी।
तो ये वो कहते हैं कि और दरिद्र ऐसा कभी नहीं हुआ कि नामृष्ट भोजी, कि कभी किसी को खाना नहीं मिले, ऐसा नहीं था।
जी।
न अदाता, वो सारे ही उदार थे, दान सभी के सभी करते थे। और वहाँ वहाँ कहते हैं कि वो न तस्करा, वहाँ कोई तस्कर का भय नहीं था, वहाँ कोई चोर लुटेरा नहीं होता था।
उचक्के डाकू आदि नहीं थे।
सब बहुत ही जैसे अपने घर में, अपने पिता के घर में जैसे लोग घूमते हो ना, वैसे एकदम सुरक्षित माहौल में, वातावरण में सब रहते थे और आ, सब वहाँ पर निवास करते थे। तो ये उनका डिस्क्रिप्शन आता है।
ये राम राज्य जैसा जैसा राम राज्य एक आदर्श है वैसा हो, किसी को चोर उचक्के डाकू का भय न हो, किसी के यहाँ दरिद्रता ना हो, कोई अदानी ना हो, कोई अशिक्षित ना हो, लोग नागर हों, सभ्य हों और अपने शासक से प्रेम करें और शासक उनसे प्रेम करें।
भय ना हो, क्षुधा का भय ना हो, दरिद्र ना हो। एब्सोल्युटली।
यही राम राज्य का आदर्श है जो शताब्दियों से, सहस्राब्दियों से हमारे देश के लोगों को और कवियों को प्रेरित करता आया है।
और और एक चीज मैं इसमें स्ट्रेस करना चाह रही हूँ कि लोग धार्मिक थे, दाता थे, ये सब तो था ही, पर जो जो उनका डिस्क्रिप्शन आ रहा है कि अंगों पे लेपन उनका होता था, अलंकृत होते थे, मतलब समृद्धि भी है। तो हम कहते हैं ना धर्म अर्थ काम, तीनों का ही वहाँ समन्वय वहाँ दिखता है कि लोग धार्मिक भी है, पर ऐसा नहीं है कि भूखे मर रहे हैं, नहीं, उनके पास अर्थ, अर्थ भी है, अर्थ की प्राप्ति के लिए उनका प्रयत्न भी जारी है और काम भी है, तो सभी कुछ वहां पर आपको देखने मिलता था।
जी, त्रिवर्ग साधना। जी जी। तो अयोध्या श्री राम की नगरी रामायण में इसका वर्णन है और भारत का दूसरा इतिहास महाभारत, जो मेरा प्रिय विषय है, जिस पर आपने भी पुस्तक लिखी है।
जी।
महाभारत में अयोध्या का वर्णन रामोपाख्यान में आता है, नलोपाख्यान में आता है, संक्षिप्त वर्णन है, पर महाभारत और अयोध्या के संबंध में जो जानकारी महाभारत में प्राप्त होती है उसके विषय में सुनना चाहेंगे।
जी। जी। तो जैसे आपने कहा कि बहुत संक्षिप्त वर्णन है, पर वर्णन है कि अयोध्या का जो एग्जिस्टेंस है वो महाभारत के समय था, ये पता चलता है। और मुझे एक बात स्मरण हो रही है कि रामायण में भी हस्तिनापुर का उल्लेख है। तो जब भरत को उसके मामा जी लेने आते हैं कैकेयी देश जाने के लिए, तो वो जो रास्ते का वर्णन होता है उसमें ये कि हाँ वो हस्तिनापुर से होकर गए। तो हस्तिनापुर रामायण के समय है और रामा महाभारत के समय पर भी अयोध्या का वर्णन है।
अयोध्या का वर्णन आता है
तो जैसे आपने कहा नलोपाख्यान में आता है कि ऋतुपर्ण जो है वो अयोध्या के राजा है, जहाँ पर नल जो है वो एक सारथी के रूप में वहाँ पर कार्य करते हैं।
सारथी के रूप में।
अ, <clears throat> साथ में एक जो उल्लेख आता है वो है बृहदबल का।
जी।
तो बृहदबल नामक राजा है जो कोसल देश के राजा हैं, अयोध्या के राजा हैं, जो कौरवों के ओर से <laughs> युद्ध में उन्होंने भाग लिया हुआ है,
जी। जी। और जैसा आपने बताया नल बाहुक के रूप में ऋतुपर्ण के यहाँ काम करते हैं और नलोपाख्यान में ऋतुपर्ण का महत्व है।
बाहुक के रूप में सारथी बनते हैं। जी।
ऋतुपर्ण अपनी अक्ष विद्या नल को देते हैं और नल अपनी अश्व विद्या ऋतुपर्ण को देते हैं।
हम्म। एक दूसरे को सिखाते हैं। जी।
और यही एक मोड़ आता है नलोपाख्यान में जिसमें जो विभीतक के पेड़ के नीचे वो लोग आते हैं और फल गिनते हैं, बहुत रोचक प्रसंग है, इस पर विस्तार से फिर कभी चर्चा करेंगे। रामायण, महाभारत और फिर पुराणों में तो अनेकानेक पुराणों में अयोध्या का वर्णन है ही, कथा सरित सागर में वर्णन है, हितोपदेश में वर्णन है। तो आगे चलते चलते मध्यकाल में हम आते हैं।
एक्चुअली मध्यकाल से थोड़े से पहले अयोध्या में एक कथा प्रचलित है, इतिहास प्रचलित, आप जो भी कहो, कि जैनों के लिए भी अयोध्या का बहुत महत्व रहा हुआ है। तो आज भी वहाँ पर कुछ जैन जो देरासर है वो है, और उनका ऐसा मानना है कि जो तीर्थंकर है उसमें से पांच तीर्थंकर जो है वो अयोध्या में उनका जन्म हुआ था, और बहुत और तीर्थंकर है जो वहाँ पर आए थे, ये भी बात उनकी आती है, ऐसा मानते हैं वो लोग।
जी। जी, तो जैन जैनों के लिए भी एक महत्वपूर्ण पुरी है अयोध्या अवश्य।
जी।
तो मध्यकाल तक आते आते अयोध्या में अनेक शासक हुए, बहुत उतार चढ़ाव हुआ और कुछ ऐसी घटनाएं हुई जिन्होंने इस देश पर बहुत गहरे घाव छोड़े।
जी।
तो सर्वविदित है ही, अयोध्या में एक विवादित ढांचा बना और उसका वर्णन भी यूरोपीय यायावरों ने किया है। उस विषय पर यदि आप कुछ कहें तो अच्छा रहेगा।
तो जैसे हमको जो इतिहास जानने मिलता है तो मध्यकालीन समय का इतिहास बहुत क्लियर नहीं है अयोध्या का। अयोध्या मुख्य नगरी ना होके मुख्य प्रदेश का जनपद का भाग अवश्य है। तो वो मुख्य प्रदेश जो हो जाता है वो कन्याकुब्ज, कनौज, ये सारा <clears throat> श्रवस्ती, ये सारे मुख्य नगर उस समय हो चुके हैं, और वहाँ का जो शासन कर रहा है वो साथ साथ अयोध्या का भी शासन कर रहा है।
जी। जी।
तो उसमें विक्रमादित्य जो उज्जैन के थे, वहाँ से लेके फिर जो हर्षवर्धन का नाम आता है, मतलब हर्षवर्धन जो वर्धन डायनास्टी का नाम आता है, वर्मन डायनास्टी का नाम आता है, और इवेंचुअली जो टेन एडी, दस एडी, ग्यारह एडी के आसपास के बाद आ, क्या कहते हैं उनको, गहदावल, गहदावल डायनास्टी का नाम आता है, जिनके एक राजा है गोविंद, गोविंद चंद्र, ठीक है।
हम्म
तो आप जो ढांचे की बात कर रहे हो, तो जो हमें अभी जो ज्ञात ज्ञात है उस प्रमाण से सेकेंड मिलेनियम बीसी से जो आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया ने जो एक्सकेवेशंस किए, जो खुदाई करी है, उससे हमें पता चलता है कि सेकेंड मिलेनियम बीसी से अयोध्या का जो स्थान है, जहाँ पर आज हम वो विवादित ढांचा जो गिराया गया वो जहाँ पर था, और जो राम लल्ला का जो चबूतरा है वो जो क्षेत्र है सेकेंड मिलेनियम बीसी से वहाँ पे कंटिन्यूस ऑक्यूपेशन रहा है।
जी। जी।
कभी ऐसा हुआ ही नहीं है कि वहाँ ऑक्यूपेशन ना हो, और वहाँ पर कभी कोई घर या खेत या ऐसा नहीं रहा है। वहाँ से जो टेराकोटा के फिगरीन्स वगैरह भी मिले हैं, उसे हमेशा से वो कोई ना कोई तीर्थ स्थान हो, कुछ वहाँ पूजा होती हो, वैसा ही वहाँ के अवशेष मिले हैं।
जी। तभी तो अथर्ववेद का काल जो इतना पुराना है, अथर्ववेद में जब अयोध्या को चुना गया और देवताओं की पुरी कहा गया, मानव शरीर का, का रूपक जो दिया गया, तो इससे प्रकट होता है अथर्ववेद संहिता के काल में भी अयोध्या को दिव्यपुरी माना जाता था।
मन पूरी कहा गया, माना जाता था, करेक्ट
तो ये तो स्पष्ट है, अयोध्या में न केवल जनों से आप्लावित थी अयोध्या, परंतु जन भावना में उसका एक विशिष्ट स्थान रहा ही है, वैदिक संस्कृति के समय से रहा है।
स्थान था। और ये आपको जो वहाँ की जो लोक कथाएं हैं, लोक कथा ही नहीं, वहाँ की जो प्रचलित इतिहास जो माना जाता है उसमें ये भी आता है कि पहले तो जो उसका स्थान था वो था ही हमेशा से, फिर विक्रमादित्य जब वहाँ आते हैं तब वो खंडर जैसे हो गया था।
जी।
फिर विक्रमादित्य वहाँ के जो मंदिर है वहाँ पे फिर से स्थापित करते हैं, और आज भी वहाँ पे कनक भवन नामक अयोध्या में एक स्थान मिलता है हमें, जो कहा जाता है कि कैकेयी माँ ने सीता माँ को जब वो विवाह करके तो आई थी तो मुंह दिखाई में उन्होंने उनको ये गिफ्ट किया था। और कनक भवन का जो इतिहास जो लिखा भी हुआ है वहाँ पर वो यही है कि सबसे पहले वो जब उसका जीर्णोद्धार विक्रमादित्य ने करा, और उसके बाद जो बुंदेलखंड के राजा थे उन्होंने उसका, एक्चुअली राजा नहीं, जो रानियाँ रानी है बुंदेलखंड की, उन्होंने उसका जीर्णोद्धार करा। तो आज हमें जो देखने मिलता है वो वो भी जो सोलहवीं सत्रहवीं शताब्दी से जो बुंदेलों ने जो करा है वहाँ का जीर्णोद्धार, वो देखने मिलता है।
जी।
तो हमेशा से जैसा आपने कहा कि जनमानस में तो वो रहा ही रहा है, और जो भी राजा वहाँ पर रहे उन्होंने कुछ ना कुछ योगदान उस स्थान पर किया है।
जी।
जो आज हमारे पास जिसका प्रूफ अच्छे से है वो है जो गो, हाँ जो कहते हैं, पर जो अवशेष मिले हैं कि जो सबसे पहले तो अगर आपने जो विवादित बात छेड़ ही दी है तो अगर उसकी बात करें है ना कि बाबरी का जो ढांचा था, तो जब ये कोर्ट में ये बात गई तो जो जो मुस्लिम पिटिशनर्स थे उनका ये दावा था कि बाबरी मस्जिद तो किसी अवशेषों पे बनी ही नहीं है, वो तो खाली जगह पर बनी है।
जोसेफ स्टीफन थेलर। जी। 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 बनी नहीं है। जी।
फिर एक्सकेवेशंस हुए, एक्सकेवेशंस हुए तब पता चला कि नहीं, वहाँ पे जो खंभे हैं, जो वहाँ पे आकृतियाँ मिली हैं, जो फिगराइंस मिले हैं, आज भी अगर आप देखो जो रामलला का चबूतरा है वहाँ पर भी जो काम चल रहा है उसमें आपको मिलते हैं वो अवशेष, उन्होंने रखे हुए हैं हम सबके देखने के लिए कि वो मंदिर के ही अवशेष हो सकते हैं।
जी। जी। जी।
तो वो खंभे वहाँ पर मिले हैं, तो वो कहते हैं ये जो खंभे मिले हैं वो जो बारहवीं शताब्दी में जो गोविंदाचार्य के कोई ये थे जो राजा या उनके जो सपोर्टर्स थे, अन, अन, अनहिलाया कुछ उनका नाम है, उन्होंने उस मंदिर की स्थापना की थी बारहवें शताब्दी में। जो फिर जो मीर बाकी है, बाबर का जो ये था सैनिक था, जो सरदार था, उसने वो तोड़ा। तो उसके अवशेष तो मिले ही मिले हैं, पर वो जो अवशेष, जो मंदिर बारहवीं शताब्दी का जो मंदिर की बात होती है, वो भी पिछले किसी मंदिर पर बना हुआ है, बेसिकली उसका जो जीर्णोद्धार हुआ होगा।
जी। जी।
तो कोई कंफ्यूजन ही नहीं रहता है कि बाबरी का जो ढांचा है वो मंदिर पर बना है।
देखिए, किसी भी मस्जिद को मस्जिद जन्म स्थान अथवा जन्म स्थान कोई क्यों कहेगा, क्यों कर कहेगा?
क्यों कहेगा,
वहाँ जन्म किसका हुआ?
किसका जन्म हुआ?
बाबर का तो हुआ नहीं, मीर बाकी का हुआ नहीं, अकबर, हुमायूं, औरंगजेब किसी का जन्म नहीं हुआ।
जी।
तो अयोध्या में किसका जन्म हुआ जो मस्जिद जन्म स्थान कहा गया? मस्जिद जन्म स्थान शब्द ही आप देखिए, मस्जिद शब्द तो संस्कृत का नहीं है, जन्म स्थान तो संस्कृत का ही शब्द है।
जी।
तो कहीं किसी को अब देखिए, कहीं जामी मस्जिद कह दिया, कहीं आलमगीर मस्जिद कह दिया, कहीं कोई फारसी नाम आ गया, कोई अरबी नाम आ गया, पर मस्जिद जन्म स्थान तो जन्म ये नाम से ही स्पष्ट है। तो जैसे जोसेफ टीफेनथेलर हैं, जो यात्री थे यूरोप के, उनका भी वर्णन आता है और उनके वर्णन के अनुसार उस समय भी लोगों में यह चेतना थी, विश्वास था, मैं कहूँगा चेतना थी, यहाँ पर एक मंदिर था जिसे तोड़कर ढांचा बनाया गया। आ, कुछ इतिहासकार इसे झुठलाते भी हैं और जैसा हम जानते हैं भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने एक सर्वेक्षण वहाँ किया था और उनकी जो विवरणिका आई थी उसमें जो वर्णन था उसको कैसे इतिहासकारों ने निरस्त करने का कुप्रयास किया था।
हम्म। हाँ। किया।
आ, तो कुछ अंश हैं जो न्यायमूर्ति श्री सुधीर अग्रवाल के निर्णय से, वो मेरे पास इस समय है, मैं आपको पढ़कर सुनाऊंगा और आपसे आपकी प्रतिक्रिया जानना चाहता हूं क्योंकि आप समसामयिक विषयों पर भी बोलती हैं।
जी।
तो यह निर्णय है न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल का जो प्रयाग उच्च न्यायालय के द्वारा दिया गया था और इसके अनुच्छ इसकी अनुच्छेद संख्या तीन सहस्र छः सौ अट्ठारह से सुवीरा जायसवाल, श्रीमती सुवीरा जायसवाल जो इतिहास की अध्यापिका हैं हमारी प्रिय हमारे प्रिय जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय से, तो आ, उन्होंने जब ये कहा था, पहले तो उन्होंने कहा था ऐसा कोई प्रमाण नहीं है बाबरी मस्जिद को एक पूर्ववर्ती मंदिर को तोड़कर बनाया गया था, और फिर उन्होंने यह भी कहा था आ, यह स्थान श्री राम का जन्म स्थान है, ऐसा भी कोई प्रमाण उनके संज्ञान में नहीं है।
हम्म।
जब उनसे प्रश्न किया गया और प्रश्नोत्तर किया गया तो न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल ने अपने निर्णय में हिंदी तो लिखा ही है और फिर उसका अंग्रेजी अनुवाद भी किया है। तो उन्होंने उनसे जब प्रश्नोत्तर हुआ तो श्रीमती सुवीरा जायसवाल ने कहा, सबसे पहले कहा, इस तरह का कोई प्रमाण मेरी जानकारी में नहीं मिलता है जिससे यह विदित हो कि बाबरी मस्जिद का निर्माण राम मंदिर को तोड़कर किया गया हो। रोचक बात यह आती है, जब उनसे प्रश्नोत्तर हुए आगे तो उन्होंने यह भी कहा, यह ठीक है मैं प्राचीन इतिहास की विशेषज्ञ हूं, यह भी ठीक है मैं इस अदालत में प्राचीन इतिहास की विशेषज्ञ के रूप में गवाही देने आई हूं, मेरी विशेषता लिखित स्रोतों में खोज पर आधारित है। और आगे, मैंने इस विषय पर कि मुसलमान शासकों ने मंदिर को तोड़कर मस्जिद बनाई, इस बात का न कोई अध्ययन किया
वाह,
और न ही मैंने कोई इस संबंध में पुस्तकों का कोई संकलन किया, न ही मैंने इस संबंध में कोई रिपोर्ट पढ़ी। यह हमारे दर्शकों को बता दें, पृष्ठ संख्या तीन सहस्र छह सौ पैंतीस, three thousand six thirty five और थ्री थाउजेंड सिक्स थर्टी फोर यहाँ से चालू होता है, और अनुच्छेद संख्या है three six one eight, justice Sudhir Agarwal का निर्णय। और आगे, मेरा उपरोक्त बयान कि जहां बाबरी मस्जिद स्थित थी वहां पर पहले मंदिर नहीं था, यह मेरी स्वयं की राय है।
इट्स माय ओपिनियन कि वहाँ कुछ नहीं था। <laughs>
यह कहना सही नहीं है, यह क्षमा कीजिए, यह कहना सही है कि बाबरी मस्जिद के बारे में किसी प्रकार की खोज किए बगैर मैं शपथ पर अपने ज्ञान के आधार पर नहीं बल्कि राय के आधार पर बयान दे रही हूं। यह हमारे इतिहासकारों को क्या रोग हो गया है? जो प्राचीन इतिहासकार के विशेषज्ञ हैं वे न्यायालय में प्रस्तुत किए जाते हैं मध्यकाल के इतिहास के रूप में, मध्यकाल के इतिहास के विशेषज्ञों के को जहां प्रस्तुत किया जाना चाहिए वहां, और वे यह कहते हैं, पहले तो एक वक्तव्य देते हैं, यहां पर ऐसा कुछ हुआ नहीं था, और फिर जब प्रश्नोत्तर होते हैं तो कहते हैं कि मैंने इस विषय में कुछ पढ़ा ही नहीं है, मेरा अध्ययन ही नहीं है, मैं प्राचीन इतिहास की विशेषज्ञ हूं।
हुआ ही नहीं।
इन इतिहासकारों के साथ समस्या क्या है?
ये इस विषय में के के मोहम्मद जी जो हैं, जिन्हों जो उस टीम का भाग थे जिन्होंने एक्सकेवेशन किया था, और उसके पहले जब बीबी लाल जी ने एक्सकेवेशन किया था, बीबी लाल जी ने मस्जिद के नीचे एक्सकेवेशन नहीं किया था, पर जो बाहर का जो क्षेत्र है वहाँ पर किया था। और बाहर के क्षेत्र में जब बीबी लाल जी ने एक्सकेवेशन करा था उस समय भी उन्होंने कहा था कि यहाँ पर खंभे हैं जो इसका प्रमाण देते हैं कि यहाँ पर मंदिर था, और वो अगर मस्जिद के नीचे आप करोगे तो वहाँ पर भी आपको मिलेंगे। ये बात बीबी लाल जी ने कही थी, तब के के मोहम्मद उसका भाग थे। और फिर ये जो एएसआई एएसआई का बाद में जो सर्वेक्षण हुआ उसके उसमें भी वो थे। वो अपनी पुस्तक में ये बात लिखते हैं कि मुसलमान पक्ष जो था उनके पास ऐसा कोई प्रूफ ही नहीं था, ऐसा कोई प्रमाण ही नहीं था बाबरी को अपना कहने में। उनके पास ना कोई लैंड एविडेंस था, कुछ भी नहीं था, टाइटल डीड कुछ भी नहीं था। और एक समय पर वो ये मान चुके थे कि हम अयोध्या जो है वो दे देंगे। तो मुस्लिम पक्ष में भी ऐसे गुट थे जो मानने को तैयार थे कि हाँ भाई उनकी उनका हक है, उनका अधिकार इस पर बनता है तो हम दे देंगे। उस समय ये जो डिस्टोरियंस जो अरुण शौरी कहते हैं, एमिनेंट डिस्टोरियंस, ये उसमें आए, उनकी पुस्तक है, बहुत सुंदर पुस्तक है वो।
जी, एमिनेंट हिस्टोरियंस <laughs> उनकी एक पुस्तक है इस पर,
तो ये उस उन, उनमें आए और उन्होंने कन्विंस करा मुसलमानों को कि नहीं नहीं नहीं, आप चिंता मत करिए, हमारे पास बहुत सारे प्रमाण हैं ये प्रूव करने का कि यहाँ पर तो कभी राम मंदिर था ही नहीं। क्यों? क्योंकि राम, श्री राम की जो पूजा है वो तो 18वीं शताब्दी में शुरू हुई है, उसके पहले तो श्री राम की, हाँ अरवाच, हाँ एग्जैक्टली, वो कह रहे हैं कि यहाँ पर तो मस्जिद जो है वो तो खाली जगह पर बनी थी, यहाँ के भी कोई प्रमाण नहीं है।
और यह विश्वास कि यह श्री राम का जन्मस्थान है बहुत अर्वाचीन है, पुराना नहीं है। जी जी
अच्छा, इसके पश्चात जब एक्सकेवेशंस हो गए, एएसआई की रिपोर्ट आई, तो उसका भी आप जो ऑब्जेक्शंस है ना वो पढ़ने जैसे हैं।
जी।
वो पहले तो कहते हैं कि ये हम तो नहीं मानते, इन्होंने कोई सही साइंटिफिक तरीका का उपयोग नहीं किया है। फिर जज ने कहा कि आपके पास क्या एक्सपर्टीज है ये कहने का कि उन्होंने सही किया है कि नहीं किया है, है ना। फिर वो कहते हैं कि अच्छा आपको कम खंभे मिले हैं, ठीक है, पर ये खंभे मंदिर के ही है क्या, ये कैसे पता चले?
ये बौद्ध स्मारक होगा, कुछ और होगा।
ये तो बौद्ध स्तूपा हो। अच्छा, पहले तो आप कह रहे थे ना कि खाली स्थान है, अब आप कह रहे हो बौद्ध स्तूप या जैन देरासर ऐसा कुछ होगा, पर क्या कोई भी लिखित प्रमाण मिलता है कि यहाँ पर बौद्ध स्तूप या जैन मंदिर था?
जी
ऐसा तो कुछ था नहीं। जो आपने जोसेफ की बात कही या और भी जो लेखक हैं, जो बाहर के फॉरेन लेखक हैं, उन सबने कहा है कि यहाँ पे हमेशा से राम जन्म, राम नवमी पे लोग आते थे, पूजा होती थी, तो उसका भी कोई प्रमाण आपके पास नहीं है इसको बौद्ध है या ये कहने का। इनफैक्ट वहाँ पे ना श्रीवत्स सिंबल जो है वो मिला है, वहाँ पे जो कमल के जो है मोटिव्स हैं वो मिले हैं, तो उसके लिए वो कहते हैं कि नहीं नहीं श्रीवत्स तो केवल हिंदुओं का नहीं है, वो तो जैनों का भी है, कमल जो है वो भी केवल हिंदुओं का नहीं है, वो तो बौद्धों का भी है।
जी।
इस प्रकार से
देखिए इसको ऐसा है ना, जो <laughs> भीष्म गिर गए, द्रोण गिर गए और कर्ण मारे गए, पर तब भी आशा बलवती थी दुर्योधन की कि शल्य पांडवों को जीत लेगा, है ना।
हाँ,
तो गते भीष्मे हते द्रोणे कर्णे च विनिपातिते आशा बलवती राजन शल्यो जेष्यति पांडवान।
वाह <laughs>
तो डूबते को तिनके का सहारा कि भाई स्तूप स्तूप हो रहा होगा, कुछ रहा होगा।
जो भी हो
बहुत पट्टी खोली इनकी सुधीर अग्रवाल ने। मैं आगे पढ़ना चाहता हूँ, हमारे दर्शक जाने इसको और आपको तो विदित है ही।
जी।
तो यहाँ पर जब उन्होंने ये कहा कि मैं यह शपथ अपने ज्ञान के आधार पर नहीं, शपथ पर ज्ञान के आधार पर नहीं, अपनी राय के आधार पर बयान दे रही हूँ। आगे उन्होंने कहा, मेरी खोज के अनुसार, सुवीरा जायसवाल भारतीय न्यायालयों में, मेरी खोज के अनुसार अयोध्या में कई स्थान ऐसे हैं जो श्री राम के जन्मस्थान होने का दावा करते हैं। मैं यह नहीं बता सकती उन स्थानों में का जहां राम जन्मस्थान का दावा किया जाता है कौन कौन से हैं, कहां कहां हैं, इनको यह भी नहीं पता था। मैंने इस बात की खोज करने की आवश्यकता नहीं समझी। मैंने बाबरी मस्जिद के इतिहास के बारे में अध्ययन नहीं किया।
आगे मैंने इनको एक पक्ष विशेषज्ञ के रूप में प्रस्तुत कर रहा है और ये कह रही हैं मैंने बारहवीं शताब्दी के बाद के इतिहास का अध्ययन नहीं किया, लेकिन बतौर इतिहासकार मैं बता सकती हूं सोलहवीं शताब्दी में बाबर ने अयोध्या में बाबरी मस्जिद बनवाई।
पर मैं विशेषज्ञ हूँ।
फिर विवादित स्थल के बारे में जो भी जानकारी मुझे हुई वह अखबारों के आधार पर या जैसा दूसरे लोगों ने बताया, अर्थात इतिहासकारों की रिपोर्ट से ज्ञात हुई वही है। फिर हिस्टोरियन रिपोर्ट टू नेशन, ये वही रिपोर्ट है जो सूरज भान, आर एस शर्मा जो लोग हैं इनके द्वारा बनवाई गई थी। डी एन झा इतिहासकार थे, अतहर अली इतिहासकार थे। और यह यह पर्चा मैंने अखबारों में छपी समा, समा, छपे समाचार एवं अपने विभाग में मध्यकालीन विशेषज्ञ से चर्चा करके तैयार किया था। और आगे, मैंने बाबरी मस्जिद के बारे में कुछ नहीं पढ़ा। पृष्ठ संख्या तीन छह तीन सात, इतिहास वेत्री सुवीरा जायसवाल भारतीय न्यायालय में जो इतिहास के विशेषज्ञ के रूप में प्रस्तुत हुई मुस्लिम पक्ष की ओर से, वो कह रही हैं मैंने बाबरी मस्जिद के बारे में कुछ नहीं पढ़ा, विशेष रूप से नहीं पढ़ा, इसलिए मैं नहीं बता सकती बाबरी मस्जिद कब अस्तित्व में आई। मैं यह भी नहीं बता सकती बाबरी मस्जिद के अस्तित्व में आने से पहले उस स्थान पर क्या था। तो ये वामपंथी इतिहासकार ने कहा है, ये नहीं बता सकती, इनको ज्ञान नहीं था। फिर आ, मैं इस पुस्तक में डॉक्टर अजीज इतिहासकार ने जो अपना मत दिया है उससे सहमत नहीं हूं, ये सब आगे कहा। और मैंने यह पुस्तक नहीं पढ़ी है, ठीक है, चर्चा को सही मान लिया, पर उस विषय पर कोई किताब मैंने पढ़ी नहीं है, न लिखा है। प्रोफेसर लाल, पीबी लाल का आपने नाम लिया। प्रोफेसर लाल के खंभों के बारे में जो अपनी राय व्यक्त की थी उससे असहमति का मेरा आधार दूसरे आर्कियोलॉजिस्ट की राय एवं रिपोर्ट्स पर है। तो ये नहीं है ना कि अपना तो कुछ है नहीं, दूसरे के मत से आप अपना मत न्यायालय में प्रस्तुत कर रहे हैं। इस विषय पर मैंने डी मंडल की जो आर्कियोलॉजिस्ट ने पुस्तक पढ़ी है, तो जो असहमति इन्होंने जताई प्रोफेसर लाल के जो का जो मत था खंभों के बारे में, उसका आधार इनके अपने कोई अनुसंधान इनका नहीं था, दूसरे व्यक्ति की राय और रिपोर्ट्स पर इन्होंने जताई।
कुछ नहीं है।
आगे मैं पढ़ना चाहूंगा जो न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल ने कहा, अनुच्छेद संख्या तीन छह एक नौ, सब लोगों को जानना चाहिए। और क्यों जानना चाहिए? किस प्रकार से हमारे इतिहास को, किस प्रकार से एक पक्ष को प्रबल करने के लिए, किस प्रकार से तुष्टीकरण करने के लिए, किस प्रकार से कुकृत्यों पर एक आवरण डालने के लिए, भैरप्पा की पुस्तक है आवरण, आवरण डालने के लिए कैसे कैसे कुत्सित प्रयास किए गए हैं। न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल कहते हैं
और ये लोगों को तोड़ने का काम किया है ना, जो कार्य है जो सुलझ जाता, संधि से प्यार से सुलझ जाता, उसमें टांग अड़ाई है ना इन्होंने, जो इतने वर्ष लोगों के बीच वैमनस्य खड़ा हुआ है इनके कारण, जिनका उनके पास कोई प्रमाण नहीं है।
जी। जी, तो अनुच्छेद संख्या तीन छह एक नौ में न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल कहते हैं, The above extracts of her statements are self-speaking. It is really surprising that a witness claiming to be an expert historian can make such serious statements on historical facts and that too without any study or adequate inquiry in the matter. हमारे हिंदी के दर्शकों के लिए अनुवाद कर दें।
न्यायमूर्ति सुधीर अग्रवाल ने कहा, यह बहुत आश्चर्य की बात है, एक साक्षी जो यह कहता है मैं इतिहास का विशेषज्ञ हूं अथवा इतिहास की विशेषज्ञ हूं, इस प्रकार के गंभीर साक्ष्य, इस प्रकार के गंभीर वाक्य प्रस्तुत कर सकता है किस विषय में? ऐतिहासिक तथ्यों के विषय में, बिना किसी अध्ययन के और बिना पर्याप्त समीक्षा के। Newspaper reports or what was told by some others or otherwise cannot be equated with the research work expected from an expert on the subject. समाचार में छपे हुए विवरण और दूसरों के मत को आप किसी व्यक्ति के द्वारा स्वतंत्र अनुसंधान के स्थान पर नहीं ले सकते, उनका उनकी समानता आप उनसे नहीं कर सकते। She could admit her disagreement with the historian, author of a book, not after reading it, but merely on the basis of some discussion made in her department. आप कह रहे हैं इस इतिहासकार की पुस्तक से मैं सहमत नहीं हूं, पर उसका आधार ये नहीं आपने पुस्तक पढ़ी है, उसका आधार है आपके विभाग में दूसरे लोग इसके बारे में क्या कह रहे हैं। तो ये क्या इतिहासकार हमारे, क्या ये अपना काम अच्छे से कर रहे हैं? बहुत बड़ा प्रश्न चिन्ह उठा खड़ा होता है। और आगे जो इनकी साठगांठ, उसको भी चिट्ठा खोला है, तीन छह दो एक अनुच्छेद। In fact what appears from her statements from pages 116 to 117 that she has deposed to support the statement of PW 16, 20 and 24. The reason is also apparent. She admits to have obtained her PhD under the guidance of Dr. Professor R.S. Sharma, who was at Patna University later, uh, and to came to Delhi University, and he's the author of the article Historian Report to Nation along with Suraj Bhan. तो बस यही है, uh, एक क्लब बना रखा है जिसमें ना आप पढ़ेंगे ना आप कुछ साक्ष्य स्वीकार करेंगे और आप न्यायालय में कुछ भी कह देंगे, परंतु आपने उसका अध्ययन नहीं किया है।
उन, तो उनका काम जो है अगर आप देखो तो बस इतना ही रहा है कि आप अवरोध कैसे खड़ा करो, अपना प्रमाण कुछ नहीं देना।
जी।
इस पर मीनाक्षी जैन जी ने तो बहुत कहा है, बोला है, लिखा है। किशोर कुणाल जी करके जो है उन्होंने लिखा है।
जी।
और एक जो साक्ष्य, जो एक बहुत ही ठोस प्रमाण जो मिला था जब वो एएसआई का जो रिपोर्ट था उसमें एक्सकेवेशंस में, कि एक विष्णु हरि <clears throat> इंस्क्रिप्शन जिसे कहा जाता है, जो मैंने कहा, जो आपको मैं कह रही थी ना, गोविंद गोविंद चंद्रन जो राजा थे जिन्होंने बारहवीं शताब्दी में जब मंदिर की स्थापना करी थी, तो उसमें वो लिखते हैं कि ये जो है ये विष्णु हरि का मंदिर यहाँ बनाया गया है, किसने किसने बनाया है, अयोध्या में रहने वाले जो सबको मुदित करने वाले श्री राम, जो परशुराम से जिन्हों जिन जिन्होंने क्षत्रियों को वापस ये संभाला था वगैरह, वो सब उन्होंने वो इंस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है। तो जब ये एक्सकेवेशंस चल रहे थे तो वो इंस्क्रिप्शन जो था, जो वहाँ की दीवार पर होगा, वो गिर गया और दो टुकड़ों में टूट गया, बट वो फिर भी पढ़ा जा रहा था। और एक्सकेवेशन जब चल रहे थे तब ऐसा नहीं था कि केवल <clears throat> वो पुरातत्व विभाग के ही लोग वहाँ पर थे, सभी वहाँ पर थे, दोनों पक्ष के लोग वहाँ पर थे जिनके सामने ये चल रहा था। इसके पश्चात इरफान हबीब जी कहते हैं कि ये जो इंस्क्रिप्शन है ये तो वहाँ पर कार सेवकों ने लाके डाल दिया, ये कुछ था नहीं, ये तो वहाँ पे सेटिंग की गई है ये इंस्क्रिप्शन की। और उन्होंने कहा कि जो लखनऊ म्यूजियम में एक इंस्क्रिप्शन जो है, जो त्रेता के ठाकुर वाला जो इंस्क्रिप्शन है वहाँ को ले, वहाँ का लेकर आया। अब त्रेता के ठाकुर का भी एक मंदिर है जो उसी समय तोड़ा गया था, औरंगजेब के टाइम पे शायद तोड़ा गया था, उसका इंस्क्रिप्शन लखनऊ म्यूजियम में है जो यहाँ पे उन्होंने लाकर विष्णु हरि इंस्क्रिप्शन के नाम से आपको दिखा दिया है। तो कुणाल किशोर जी जो है उन्होंने एक्चुअली म्यूजियम में जाकर देखा तो वहाँ पर वो त्रेता ठाकुर का इंस्क्रिप्शन है, आज भी है वहाँ पर। तो वहाँ से किसी ने चोरी किया था ऐसे कुछ नहीं था। पर जब ये फिर बताया गया कोर्ट में, फिर इनको कुछ कहना नहीं था, इनके पास कोई कहने जैसा था नहीं, क्योंकि उनको कोई प्रश्न को सुलझाने का उनका उद्देश्य ही नहीं था। उद्देश्य केवल इतना था कि इस बात को आप खींचते रहो। आपने भी सुधीर अग्रवाल जी की जो रिपोर्ट की बात की, आप ही ने मुझे बताया था है ना कि उन पर,
सुधीर अग्रवाल ने सुधीर अग्रवाल ने एक साक्षात्कार में अपनी सेवानिवृत्ति के पश्चात एक साक्षात्कार में कहा था, उन पर दबाव था निर्णय न देने का।
हाँ, नहीं देने का,
बहुत आवश्यक बात है। और वो कहते हैं मेरे परिवार से भी था और बाहर से भी था। परिवार से दबाव तो समझा जा सकता है, परिवार को उनकी सुरक्षा की चिंता थी, क्योंकि आप जानते हैं जिन तीन न्यायाधीशों ने निर्णय सुनाया उनकी सुरक्षा की भी व्यवस्था करनी पड़ी थी, उनमें से कुछ की अथवा सभी की, ये तो मुझे स्मरण नहीं है। तो सुधीर अग्रवाल जी ने कहा है मेरे परिवार से दबाव था, सुरक्षा के कारण ही होगा, और बाहर से दबाव था। उन्होंने यह भी कहा उस साक्षात्कार में, यदि मैं निर्णय नहीं देता तो यह यह विवाद 200 वर्षों तक निलंबित रहता। यह कोई अतिशयोक्ति नहीं है, विवाद वैसे ही उन्नीसवीं शताब्दी से चला आ रहा है और इतने वर्षों तक हमारे न्यायालयों में निलंबित रहा है। यह एक बहुत हमको चकित करने वाला वक्तव्य है। दबाव उन पर किसने डाला यह तो उन्होंने नहीं कहा, परंतु आप जानते हैं किन लोगों को किन लोगों को इसके निलंबन से विवाद को आगे बढ़ाने से लाभ मिल रहा था।
समझ सकते हो,
आपने इरफान हबीब की बात की। इरफान हबीब, चलिए उनका जो विषय है उसमें जो उनका ज्ञान है ठीक है, पर जिनका ज्ञान नहीं है उन पर भी वे साधिकार बोलते हैं। वे कहते हैं अमित शाह का जो नाम शाह है वो फारसी से आता है।
हाँ। <laughs> हाँ जी,
यह सर्वविदित है जो शाह अथवा शाह जो उपनाम है भारत के वणिक समाजों में, यह साधु शब्द से आता है। संस्कृत में साधु शब्द का एक अर्थ व्यापारी भी होता है और ये सारे आप कोश उठा के देख लें उनमें है। परंतु जिस भाषा विज्ञान का ज्ञान नहीं उस पर भी साधिकार बोलेंगे।
जो प्राचीन इतिहासकार हैं वे मध्य इतिहास काल पे साधिकार बोलेंगी, और वह भी कुछ पढ़कर नहीं, दूसरों के मत को सुनकर,
अपनी राय रखेंगे केवल,
अपने ज्ञान के आधार पर नहीं, अपनी राय के आधार पर कह रही हूं।
राय के आधार पर।
तो यह तो है ही। चलिए चलते हैं जो निर्णय हो गए। अब स्वर्णकाल अयोध्या का पुनः लौट रहा है, राम मंदिर निर्माणाधीन है और इसकी प्राण प्रतिष्ठा शीघ्र होने वाली है। तो अयोध्या का भविष्य, आपके आपके सपनों की अयोध्या कैसी होगी, इस पर कुछ कहें।
अरे <laughs> मेरे सपनों की अयोध्या तो वही है जो रामायण में जिसका उल्लेख मिलता है, जो वर्णन मिलता है, और जिस प्रकार से कार्य चल रहा है अयोध्या में, आप देखिए वहाँ पर अब तो एक एयरपोर्ट आ चुका है, वहाँ पर ट्रेन स्टेशन है जो बहुत ही सुंदर तौर पे बनाया गया है,
जी। जी। एयरपोर्ट मुझे हमारे दर्शकों को हो सकता है रास ना आए, पर जब पहली बार मुझे एयरपोर्ट का नाम बताया गया मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम, मुझे तो नहीं जचा। एयरपोर्ट का नाम महापुरुषों के नाम पर हो, पर जो आराध्य हैं हमारे उनके नाम पर हो, नाम टिकट पे छपेगा, उसको लोग फाड़ कर फेंकेंगे।
उनके नाम पर ना हो।
मुझे तो महर्षि वाल्मीकि भी इतना रास नहीं आया, पर ठीक है, महर्षि वाल्मीकि श्री राम एयरपोर्ट से तो अच्छा है, श्री राम किसी और एयरपोर्ट का नाम ऐसे तो नहीं है।
<laughs> हाँ,
पर हाँ, आपने कहा, आप बात कर रही थी,
और वहाँ पर जो <clears throat> जो वैसे भी कार्य चल रहा है, जो अलग अलग जो पंथ समुदाय हैं, अलग अलग संप्रदाय, हिंदू में जो अपने अलग अलग पंथ समुदाय हैं, सिख संप्रदाय, सिखों का तो वैसे भी भाग रहा है ना, जैसे गुरु नानक जी का वर्णन की का उल्लेख है कि वो गए थे अयोध्या की यात्रा का उल्लेख है, जो निहंग सिखों का जो उल्लेख है कि जिन्होंने सबसे पहले बाबरी मस्जिद के अंदर जाकर पूजा अर्चना करना शुरू कर दिया था, लिखा था एग्जैक्टली।
और सिख संप्रदाय भी, जी, उनकी यात्रा का, जी। जी, और वहां की भीत पर लिखा भी था राम राम। जी।
तो वो उनका, तो उन सभी का वहाँ सब जो उनका जो स्वप्न है अब जिस प्रकार अयोध्या का निर्माण करने का, तो उन सबके अलग अलग क्षेत्र उनको दिए जाएंगे, वहाँ पर उनकी भूमियाँ होंगी, वहाँ पे फिर से आश्रम उनके सबके स्थापित होंगे। और उसके साथ साथ जो आर्थिक उन्नति अयोध्या की होगी, इतने सारे लोग जब वहाँ आने लगेंगे, आप देखिए काशी में कितने सारे जो तीर्थ यात्री हैं वो जाते हैं ना, तो जितने लोग वहाँ आने लगेंगे वो तो एक और ही बात है कि जो आर्थिक समृद्धि जो एक समय अयोध्या का सबके लिए,
जी। तो यह तो सब सबके लिए होगी, ये तो अयोध्या के मुसलमानों के लिए होगी, अयोध्या के हिंदू से।
आप देखिए अयोध्या के मुसलमानों के जो अभी इंटरव्यूज आ रहे हैं वो कितने खुश हैं, वो कितने हर्षित हैं कि ये हो रहा है, क्योंकि मस्जिद जाता कौन था, मस्जिद में मस्जिद का ढांचा जो वहाँ था, वहाँ से उनको कोई आर्थिक फायदा तो हो नहीं रहा था, वो तो जो हिंदू वहाँ जाते उन्हीं से हो रहा था।
जी। जी। जी।
और अब अधिक जाएंगे लोग, अधिक व्यवस्था उनको मिलेगी, तो सभी का अयोध्या की उन्नति होने वाली है, अयोध्या की समृद्धि बढ़ेगी, उसी उसमें तो सभी का लाभ है। और उससे बड़ी बात, जो सबसे बड़ी बात जो मुझे लगता है कि ये जो हिस्टोरियंस हैं, इन्होंने जिस जिसका उनको ऑलरेडी समझ होगी कि जो हिंदू नवचेतना का संचार जो भारत भर में हो रहा है, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, क्योंकि नहीं तो, तो वो ये प्रयत्न कर रहे थे ना, नहीं नहीं राम तो केवल नॉर्थ के हैं, साउथ में तो कुछ श्री राम का है नहीं।
अभी श्रृंगेरी के शंकराचार्य जी ने, मान्य शंकराचार्य जी ने इसमें अपनी सह, अपनी आशीर्वाद इस प्राण प्रक्रिया को दिया है।
हाँ, उन्होंने तो कहा था कि वो राम नाम जप करो, है ना, राम मंत्र का जप आप करो जब तक अयोध्या का, हाँ, प्राण प्रतिष्ठान जब तक ना हो जाए।
और जी जो सन्निधानम आचार्य हैं, जो उन्होंने कहा है प्राण प्रतिष्ठा तक प्रतिदिन श्री राम जय राम जय जय राम इसका जप कीजिए।
तो
और पादुकाओं का पूजन भी श्रृंगेरी में हुआ है। जी।
और जब ईंटें गई थी, जब वो वीएचपी का आंदोलन जब चल रहा था, तब ईंटें जो गई थी वो भी तो हर, हर भारत के हर कोने से गई हुई है, केवल नॉर्थ से नॉर्थ से गई थी ऐसा तो नहीं है, साउथ से, ईस्ट से, वेस्ट से।
जी।
अभी भी जो अक्षत, जो वो जो घर जा रहे हैं सबके, जो जो कलश गए हैं क्षेत्र क्षेत्र में जगह जगह पर, तो आप वहाँ पर भी देखिए कि मुझे, मैंने वीडियोस देखे हैं कि तमिलनाडु में, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना में कि जो आ, हमारे जो अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स होते हैं वहाँ पर कितना सारा लोगों में उत्साह है इस बात को लेकर कि अरे श्री राम आ रहे हैं।
जी। जी। जी।
हमारे यहाँ पर भी देखिए सबने कहा है कि नहीं 22 को वहाँ जा पाए ना जा पाए वो अलग बात है, यहाँ पर तो हम दिवाली मनाएंगे ही मनाएंगे।
जी। जी।
तो ये सबके, ये सबको, सब जो जनमानस है, जो जन सामान्य है, उनमें इतना उत्साह है।
ये विभाजक लोग हैं जो कहते हैं दक्षिण भारत में राम की उपासना नहीं होती, पूजा नहीं होती। इन लोगों को जो रामानुजाचार्य जी का संप्रदाय है उसके कुछ काव्य पढ़ने चाहिए, रघुवीर गद्यम का अध्ययन करना चाहिए, नाम रामायण का अध्ययन करना चाहिए।
एब्सोल्युटली, एब्सोल्युटली। एक महीना केरला में रामायण का पाठ होता है, एक पूरा महीना, है ना, हर वर्ष, आज भी। तो क्या दक्षिण भारत से है?
रामायण के कितने टीकाकार दक्षिण भारत से हों, गोविंदराज हैं।
कंब रामायण कहाँ का है?
जी जी।
जो तेलुगु में जो सारे रामायण है वो कहाँ, वो कैसे आए हैं? अगर राम का तो <laughs>
अध्यात्म रामायण मलयालम में। जी। तो <laughs> राम तो भारतीय जनचेतना में हैं ही, बसे ही हैं। राम किसी क्षेत्र विशेष के तो है नहीं भारत में। लोग बहुधा कहते हैं, अज्ञ लोग कहते हैं राम दक्षिण भारत में नहीं पूजे पूजे जाते, पूर्व भारत में नहीं पूजे जाते। पर हम जानते ही हैं दक्षिण भारत में हम रामानुज संप्रदाय को लें, ऐसे ऐसे ग्रंथ लिखे गए हैं, रघुवीर गद्यम, नाम रामायण, आप अध्यात्म रामायण है मलयालम में, बांग्ला में कृत्तिवास का रामायण है।
जी। कृतिवास है।
तो राम तो जन जन के मन में बसे हैं, जो घट घट में, घट घट में जो रम रहा ताहि राम पहचान। संपूर्ण सनातन जनता के हृदय में राम हैं। और अयोध्या नगरी आज फिर वही स्वर्णमयी ऊंचाइयों को छूने वाली है जिसका वर्णन अथर्ववेद में आता है। तो वहाँ कहा गया है प्रभ्राजमानाम हरिणीम यशसा संपरिवृताम पुरम हिरण्ययीम ब्रह्मा विवेशा पराजिताम। जो प्रभ्राजमाना है, जो दीप्तिमान है और जो यश से संपरिवृत है, ऐसी स्वर्णमयी पुरी में ब्रह्म का प्रवेश हुआ है और अपराजित पुरी में ब्रह्म का प्रवेश हुआ है। तो यही योद्धुमशक्या अयोध्या, अपराजित नगरी, स्वर्णमयी नगरी, जो हमारे अध्यात्म में आठ चक्रों और नौ द्वारों का प्रतीक है।
अयोध्या।
इस अयोध्या का स्वर्ण दिन शीघ्र आए और यह स्वर्णिम ऊंचाइयों को फिर से छुए। मैं आज अपने दर्शकों से और आपसे भी बताना चाहता हूँ, मैंने जीवन में शपथ ली थी जब मैं लगभग 11-12 वर्ष का रहा होऊंगा और मैं अपने एक मित्र के यहाँ गया था और वहाँ मैंने प्रस्तावित राम मंदिर, अयोध्या में प्रस्तावित राम मंदिर का एक पट देखा था, मैंने चित्र देखा था।
हम्म। ओहो।
तब मैंने शपथ ली थी जब यह मंदिर बनेगा मैं अयोध्या तभी जाऊंगा। आज तक मैं अयोध्या नहीं गया हूँ और अयोध्या अयोध्या जाने का योग अब बन गया है।
ओह। <laughs> अब अब अवसर आ चुका है। <laughs>
अयोध्या शीघ्र जाना होगा इस वर्ष में और मंदिर के और रामलला के दर्शन होंगे।
नित्यानंद जी, आपने ये जो बात कही, आप देखिए ये हिंदू जनमानस में राम का राम का क्या महत्व रहा है, श्री राम का, ये इससे पता चलता है। आप इतने छोटे से थे तब आपको लगा कि नहीं, यहाँ राम जी का राम जी का के नगरी में उनका धाम होना चाहिए। जो कार सेवक थे उसमें कितने सारे ऐसे थे जो कहे कि हम तो चप्पल कभी नहीं पहनेंगे जब तक हम अयोध्या ना जाए।
जी।
एक गुजरात के अहमदाबाद के एक है जिन्होंने कहा मैं कभी बोलूंगा नहीं, मैं मौन व्रत ले लूंगा जब तक वहाँ राम मंदिर नहीं बनेगा। अब वो है नहीं इस संसार में, उनका देह त्याग हो गया है, पर जहां पर भी वो होंगे वो खुश होंगे। तो ये महत्व रहा है श्री राम का हम सबके लिए। इतने वर्षों से, 500 वर्षों से श्री राम हमारे साथ रहे हैं और हमने कभी उनको नहीं छोड़ा और उन्होंने कभी हमें नहीं छोड़ा।
500 वर्षों का संघर्ष पूर्ण हुआ है और आशा करते हैं आगे कोई संघर्ष न हो। और सर्वे भवन्तु सुखिनः सर्वे सन्तु निरामया, ये सनातन धर्म की परंपरा है। सर्वे भद्राणि पश्यन्तु मा कश्चित् दुख भाग भवेत्। इसी के साथ आज का सत्र हम यहीं समाप्त करते हैं। अमी जी, आप अपने बहुमूल्य समय से कुछ समय निकालकर इस कोश सत्र में आई, आपका अनेकानेक धन्यवाद। आपकी पुस्तकें हैं जो जन जन तक पहुंच रही हैं और आपकी बात इस सत्र के माध्यम से जन जन तक पहुंचे, ऐसी कामना है। और फिर इस कोश सत्र में आपके कभी दर्शन होंगे। आपको एक बार फिर बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद, शुभमस्तु।
जय श्री राम, जय सिया राम।
जय श्री राम।